सुमवार की मध्य रात्री में पांसे मर रोड इस्तित संचेती कॉटेक्स में चोरों के टीम ने धावा बोला आफिस में रखी तिजोरी वो परिस्वर में खड़ी इनोवा कार चोड़ ले ओड़े गटना की जानकारी मिलने पर फैक्टरी मालिक ने पुलिस को सूचना दी पुलिस ने ततपर्ता से जाच प्रारम भी की वह खोज भी इन में जुड़ गई केतियां में लगी महाराश्च की सीमा के खेड़ गाओं के निकट खेट में खाली पड़ी तिजोरी वो कुछ दूरी पर इनोवा कार भी मिली संचेती कॉटिक्स की दिलिप जैन का कहना है कि तिजोरी में 12 से 13 लाक रुपे थे जो नहीं मिले पुलिस फैक्टरी परिसर में लगे सिसे टीवी फुटेच खंगाल रही है अलमारी को उनहीं को देखा उसके बाद में वह इतनी फ़ी थी कि आहते हैं ऐसे लाख और हो Sev logo if थि उसकी चाभी उनने वहांसे जामरे की लॉक कि को हमारी निकाली और यूवा गाड़ी लिए और पहले तो उन्हों थीरे से पीछ तीन लोगों ने गसेर्ल भी लिए उनने धकयल के और उसके बाद में वह अलमारी जो लाया थे वह वरंडे से walking कि खोल के वरंडे में गचाल दियो गाड़ी को गाड़ी के अंदर रख ली उन्होंने और उसके बाद में वहां से श्टाट करके इसे करीब चार-पाज लोग थे ये और वहां से निकल गए ये बज़े हमको दो बज़े मालूम पड़ी पुलिस परशर्शन वगएरा पोरा स सिरीखेड के लोगों ने गाड़ी देखी और वह अलमारी एक खेल खतिया खल्यान में पड़ी हुई थी और उसको रात को उन्होंने तोड़ फोड़ करके उसके अंदर जो राशी थी वह राशी ले गए वो और वहां पर सब अलमारी में पड़ी हुई टूटी फूटी अ यह कल रात को एक सुचना प्रप्स थी खेतिया थाना चेतर में जो कॉटन जीनिंग इसमें एक चोरी इगटना हुई है सुचना मिलने पर तुरंट पुलिस मोके पर पहुंच गई है और हमने तुरंट इसमें कारवाई करते हुए इसमें सभी तरफ से टीम लगा दी गई ह पहलों पर इसकी जांच कर रहे हैं दोस्तों न्यूस्ट्रेक लाइब की वीडियो को देखने के लिए हमारे चनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए इस बैल आकोन को प्रेस करें